Hello and welcome to the studio members. सबसे पहले तो सॉरी क्योंकि हमारी बिल्डिंग में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और हो सकता है कि दो से तीन दिन तक <laughs> चलता रहे, तो कंस्ट्रक्शन के काम में थोड़ी सी खटपट की आवाज़ आएगी, तो उसके लिए अभी से सॉरी क्योंकि उसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते। जितना हो सके उसको अवॉइड करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि अभी जस्ट हमने इसके अंदर थोड़ी देर पहले ही, इतनी एक कैंडल पहले हमने एक एंट्री लिया आदित्य बिरला के अंदर 288.55 पर हमारी एंट्री है। सो यहाँ से जल्दी से पहले अपने टर्मिनल पर लॉगिन करते हैं हम लोग। एस्प्रेसो, ये देखिए, okay, position book, follow up, call at, perfect. देखिए काफ़ी बड़ा मूवमेंट आया इस वक्त। दो हज़ार पाँच सौ रुपये, दो हज़ार पाँच सौ क्वान्टिटीज़ के साथ एंट्री ली है two double eight point double five पर। सो इस वक्त मूवमेंट काफ़ी बड़ा आ रहा है शायद। ये देखिए काफ़ी अच्छी जगह पर हमको आदित्य बिरला मिला था। जैसे हायर टाइम फ्रेम पर आप देखेंगे तो ये जो रेंज है ना, प्रीवियस कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट रेंजेस हैं जिसके आधार पर हायर टाइम फ्रेम पर हमने इसका एक लेवल ड्रॉ किया था। ड्रॉ करने के बाद में लोअर टाइम फ्रेम्स की कुछ एनालिसिस देखिए। <laughs> ये, ये जो शोर है मे भी हो सकता है कि आप इसे थोड़ा बहुत डिस्टर्ब हो रहे हो, कोई बात नहीं, इसको थोड़ा सा अवॉइड करिएगा। देखिए, और ये लोअर टाइम फ्रेम के एनालिसिस, लोअर टाइम फ्रेम पर क्या हुआ था, हायर टाइम फ्रेम पर जैसे कि एक वो स्विंग है अपना, और यहाँ पर अपनी एक कैंडल इंपॉर्टेंट है ये वाली 915 का हाई, जिसको कि हमने as a stop loss consider किया आज के दिन, और अपना एंट्री पॉइंट है double eight point double five, two double eight point double five, और टारगेट्स जो हम इसके अंदर देंगे 282.15 के हमारे टारगेट्स हैं। ओके, तो अपना ये ट्रेड हमारा चल रहा है। ऑर्डर बुक देख लेते हैं एक बार। परफेक्ट, 2500 क्वांटिटीज़ 288.55 पर देखिए, अम, सारे क्वांटिटीज़ हमारी एक्टिवेटेड हैं 288.55 पर। स्टॉप लॉसेस जो हमने इसके अंदर लगा रखे हैं 289.85 के हमारे स्टॉप लॉसेस हैं। एक बार पेज को अपने रिफ्रेश कर लेते हैं हम लोग। स्टॉप लॉस 289.85 के स्टॉप लॉसेस हैं और इस वक्त की जो अपनी पोजीशन चल रही है पाँच हज़ार दो सौ रुपये के लगभग हम प्रॉफिट हमारा इसके अंदर चल रहा है। एक्सपेक्टेशन है कि प्राइस और भी ज़्यादा मूव हमारा डाउन साइड की तरफ कर सकता है, और अगर मूव करता है तो एक डिसेंट सा प्रॉफिट हम आज के intraday सेशन के दौरान लेकर के बाहर निकलेंगे आदित्य बिरला फैशन के अंदर से। कि जो आपके एनालिसिस है, जो एंट्री पॉइंट्स हैं या फिर जो टारगेट पॉइंट्स हैं, हम इसको ऐसे ही नहीं निकालते। हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस को एनालाइज करना पड़ेगा आपको, लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस को एनालाइज करना पड़ेगा, मैनेजमेंट के साथ पूरा का पूरा ट्रेड एग्जीक्यूट करना पड़ता है। ट्रेड्स में टेक्निकली आपको परफेक्ट होना होगा। टेक्निकली अगर आप एक बार ट्रेड्स के अंदर परफेक्ट हो गए तो बहुत ज़्यादा चांस रहता है कि जो ये आप ग्रीन कलर के प्रॉफिट्स देख रहे हैं ये होंगे आपके।
और ज़्यादा से ज़्यादा charts को रीड करने की कोशिश कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा समय दीजिए charts को रीड करने। सो, देखते हैं आज के मार्केट में अपने लिए क्या रखा हुआ है। कोई बड़ा सा मूव होगा तो आपको इन्फॉर्म करते हैं, या फिर कोई टारगेट्स हम बुक करेंगे तो इन्फॉर्म करते हैं। Traders मूव काफ़ी बड़े बड़े हो रहे हैं और जितनी एक्सपेक्टेशन थी प्राइस उतनी स्पीड से नीचे की दिशा में आ रहा है और समय से पहले ही आ रहा है। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है लगभग 11,000 के आसपास का प्रॉफिट 12,000 रुपीज़ के लगभग चल रहा है हमारा। बहुत सारी confirmations plus higher time frames के कुछ सपोर्ट और रेजिस्टेंस हैं जिनकी कंफर्मेशंस के बाद हमने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था आज के दिन। हायर टाइम फ्रेम पर देखिए एक हम रेंज मार्क करेंगे। सबसे पहले तो ये जितनी भी रेंजेस हैं इन सबको हम कर देते हैं डिलीट। 291.70 ये एक इंपॉर्टेंट रेंज ऑफ प्राइस है। प्रीवियस कुछ डाटा को देखते हुए और प्रीवियस लेवल्स को देखते हुए हमने अपना ये वाला लेवल निकाला था। हमने क्या किया है कि इस रेंज को एज अ रेजिस्टेंस काम में लिया। मूवमेंट्स ठीक हो रहे हैं इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है देखिए टेन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग हम चल रहे हैं। अब प्राइस इस रेंज पर आ जाने के बाद देखिए इसने क्या किया है, हम यहाँ पर कुछ एक रेंज ड्रॉ करेंगे और रेंजेस से हायर टाइम फ्रेम्स को थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करेंगे। प्राइस ने इस रेंज तक अपना एक लो लगाया था, तो हम क्या कर रहे हैं कि एक स्विंग मार्क कर ले रहे हैं कि प्राइस अप से लेकर के डाउन साइड तक हमारा गिरा है। अब यहाँ पर प्राइस देखिए जब ये अप साइड की तरफ गया है, एक लो लगा देने के बाद में प्राइस ने एक हाई कहाँ पर लगाया है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, इस रेंज तक यहाँ पर हाई लगाया है। मतलब प्राइस इसी वाली रेंज से, इस एक इंपॉर्टेंट जोन से, जिस जोन को अभी हमने मार्क किया है, इस जोन से नीचे की दिशा में गिरा है और गिर करके वापस लास्ट ट्रेडिंग सेशन के मूवमेंट को भी अगर हम देखते हैं तो प्राइस वापस हमारा उसी रेंज में चला गया। और आज जो प्राइस हमको मिला है अपने उसी रेजिस्टेंस पॉइंट पर मिला, उसी अपने रेजिस्टेंस लेवल पर मिला। अब यहाँ से भी अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग था तो इसको अप साइड की तरफ निकल जाना चाहिए था, बट मॉर्निंग में जैसे ही अपने रेजिस्टेंस से टकराया है इसके अंदर वॉल्यूम्स की कंफर्मेशंस और सपोर्ट्स के ब्रेकआउट शुरू हो गए। कुछ resistance points higher time frame के और कुछ रेजिस्टेंस और support points lower time frame, इन दो एलिमेंट्स को देखते हुए हमने इसके अंदर अपनी एक एंट्री बनाई थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एंट्री हमने इसके अंदर ली है 288.55 पर ली थी, 288.55। ओके, ये मेरा एंट्री का पॉइंट था। स्टॉप लॉसेस के लिए हमने क्या किया कि जस्ट 915 के हाई के थोड़ा सा इस वाली रेंज पर यहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस रखा। अभी मूव काफ़ी ठीक ठाक हो रहे हैं प्राइस के अंदर, बट हमारी जो एक्सपेक्टेशन है प्राइस को और भी नीचे की दिशा में आना चाहिए। ओके, सो कोई भी किसी भी तरह का एक्शन हम इसके अंदर करते हैं या कोई मूवमेंट होता है तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। हमारा जो टारगेट पॉइंट हमने डिसाइड कर रखा था 282.15, देखिए वहाँ से कितना बड़ा रिजेक्शन आया है, बट प्राइस वहाँ पर टच हो गया है। सिर्फ इस वजह से हमें यहाँ पर कुछ निकलने का मौका मिला नहीं, जिस वजह से हम अभी भी बने हुए हैं। देखिए, और इस वक्त की जो अपनी पोजीशन है टेन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग हम इसके अंदर प्रॉफिट में हैं।
हालांकि यही पोजीशन अभी हमारी 13,000 प्लस में चली गई थी। अभी हम और वेट करेंगे इसके अंदर कि प्राइस वापस इस रेंज पर आए तो हम अपने टारगेट्स को बुक करेंगे। ओके, पूरे पेशेंस के साथ वेट करना होगा कि हमें इसके अंदर पोजीशंस निकालनी है तो उसी रेंज पर निकालनी होंगी। ओके, हम वेट करेंगे, देखते हैं किस तरह की मूवमेंट्स होती हैं। फिलहाल अभी तक हमने कोई भी इसके अंदर अपना बाइंग का ऑर्डर नहीं लगाया है। 289.85 स्टॉप लॉस है। सो पोजीशन बुक देखिए लगी हुई है और किसी भी तरह का कोई बाइंग ऑर्डर हमको लगाने का मौका नहीं मिला है। सो जस्ट जैसे ही मौका मिलता है इसके अंदर हम एक बाइंग ऑर्डर लगाएंगे और लगा कर ही आपको इन्फॉर्म करते हैं। सो 14,000 रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट अपना चल रहा है। एंड ऑर्डर बुक में आप देख सकते हैं एक ऑर्डर हमने लगाया था, इसको कैंसिल कर दिया था, कुछ गड़बड़ हो गई थी इस ऑर्डर के अंदर। सो सेकंड ऑर्डर हमने यहाँ पर रेडी किया 2500 क्वांटिटीज़ का 282.15 पर पेंडिंग पड़ा है ऑर्डर। प्राइस के हम उस रेंज पर आ जाने का वेट कर रहे हैं। सो पोजीशन बुक में ट्रेड अपना चल रहा है एंड अभी हमें वेट करना होगा कि प्राइस हमारा वापस से 282.15 पर आए। यहाँ पर जैसे ही प्राइस आएगा हम यहाँ से एग्जिट हो जाएंगे। वेट करते हैं, देखते हैं मार्केट को क्या मंजूर है, हमको हमारा टारगेट मिलेगा या फिर प्राइस यहीं से रिवर्स हो जाएगा। लीजिए, सारी क्वांटिटीज़ अपनी एक एक करके निकल गई। तो <laughs> आज का ये ट्रेड हमारा यहीं पर ख़त्म हुआ। ऑर्डर बुक एक बार ओपन कर लेते हैं। देखिए 2500 क्वांटिटीज़ 282.15 पर हमारे ऑर्डर्स थे, 282.15 पर सभी ऑर्डर्स हमारे निकल गए हैं और जितनी भी ऑर्डर्स हैं सारे के सारे अपने कंप्लीट हो गए हैं। पोजीशन बुक में ओवरऑल जो आज का प्रॉफिट है हमारा 16,000 का प्रॉफिट है, सीधा सीधा 16,000 का प्रॉफिट है। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं पेज को, परफेक्ट। ओके, सो प्राइस देखिए और भी नीचे जा रहा है। तो आज का ट्रेड हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं अपना। एक ठीक ठाक प्रॉफिट, एक अच्छा आर आर रेशियो और एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमको मिला। एक बार फिर से हम आपको कहें कि आज की वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस हुई होगी तो उसके लिए सॉरी। मे भी हो सकता है 2 दिन तक ये ऐसे ही आवाज़ बैकग्राउंड में आती रहे। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.